तो देखिए हम लोग क्लास 7 को कर रहे हैं जिसमें हम पहुंच गए हैं चैप्टर 9 पर तो हमने इसका फर्स्ट पार्ट कर लिया था जिसमें हमने 16 कुश्चन जो है वो डिसकस किये थे तो आप लोगों ने बहुत अच्छे से उनको देखा होगा वीडियो बार-बार देखना है जिससे आपको चीजें सभी याद हो जाएं ठीक है कुश्चन 17 देखते हैं मुकुट बिहारीलाल भारगव का जन्म कहा हुआ तो सम्विधान सभा में जो सदस्य शामिल हुए थे जो की राजिस्थान के मूल निवासी थे उनमें से थे एक मुकुट बिहारीलाल भारगव तो इनका जन्म हुआ था 30 जनवरी 1903 को उदैपुर रियासत में और ये क्या थे एक वकील थे मुकुट बिहारीलाल कितनी बार लोगसभा के सदस्य रहे तो ये सोतंतरता के बाद ही तीन बार अजमेर निर्वाचन शेत्र से लोगसभा के सदस्य रहे थे मानिक के लाल वर्मा का जन्म कहां और कभ हुआ तो बहुत ही महान हस्ती हैं मानिक के लाल वर्मा राजीस्थान के प्रधान मंतरी भी रहे हैं जब व्रहत राजीस्थान का निर्मान हुआ experiencia 들 प्रदान मंत्री रहे थे मानिक के लाल वर्मा, इनका जन्म हुआ 4 दिसंबर 1897 को विजोलिया भीलवाडा में, ठीक है, तो याद रखेंगे कि मानिक के लाल वर्मा का जन्म जो है होता है विजोलिया भीलवाडा में, नेक्स्ट दिखिए, question 20, मेवाड प्रजा मंडल का प्रथम अधिवेशन की अध्यक्स्ता मानिक के लाल वर्मा ने कब की थी? तो यह 1941 इस्वी में की थी, ध्यान रखेंगे, पंचीरागीत किसके द्वारा लिखा गया था? तो पंचीरागीत जोकी बहुत लोकप्रिय हुए था, मानिक के लाल वर्मा के द्वारा ये लिखा गया था। जय नरायन व्यास का जन्म कब हुआ? तो इनका जन्म जोदपुर में हुआ था जय नरायन व्यास जो हैं मारवार के थे जोदपुर में इनका जन्म 18 फरवरी 1899 लिए में हुआ था तरुन राजिस्थान और अखंड भारत के प्रकाशक कौन थे तो जै नरायन व्यास ही थे तरुन राजिस्थान और अखंड भारत के संपादक रहे हैं प्रकाशक रहे हैं जै नरायन व्यास जे नरायन व्यास राजिस्थान के मुख्य मंतरी कब तक रहे थे? तो ये राजिस्थान के मुख्य मंतरी रहे थे जे नरायन व्यास 1951 से 1956 की अवधी थक वही हमने 1948 में देखा था कि व्रहत राजिस्थान के प्रधान मंतरी थे मानिक्यलाल वर्माची गया और उसके बाद जे नरायन व्यास जो है राजिस्थान के मुख्य मंतरी रहे वलवंत सिंग महता का जन्म कब हुआ वलवंत सिंग महता का जन्म कब हुआ तो इनका जन्म आठ फरवरी 1900 में उदैपुर में हुआ ठीक है और 1938 में ये प्रजामंडल के पहले अध्यक्ष भी बने थे समविधान सभा के सदस्य के रूप में मूल समविधान पर हस्ताक्षर करने वाले पहले राजिस्थानी कौन थे इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट कोशन है सेवन्थ क्लास चल रही है नाइन्थ चैप्टर में ही देखिए इतना अच्छा कोशन है जो कि आपको से टैन तक की सभी बुक्स जो है वो याद होनी चाहिए तो यहां सबसे पहले जो हैं बलवंत सिंग महता रहे थे समविधान पर हस्ताक्षर करने वाले सबसे पहले राजिस्थानी रहे थे बलवंत सिंग महता दलेल सिंग का जन्म कब हुआ था तो ये जो भी हम नाम पढ़ रहे हैं ये वही व्यक्ति हैं जिन्होंने समविधान सभाग के सदस्य जो हैं रहे हैं और ये राजिस्तान के मूल निवासी रहे थे तो दलेल सिंग जो की कहां के थे कोटा के ठीक है और इनका जन्म 18 मार्च 1909 इसवी को हुआ था जस्वंत सिंग किस रियासत के महाराजा के प्रधान मंतरी रहे थे तो महाराजा सारदूल सिंग के प्रधान मंतरी रहे थे जस्वंत सिंग तो ये वो जस्वंत सिंग नहीं है जो कि महाराजा थे यहां पर हम बात कर रहे हैं जो समविधान सबा के सदस्य रहे हैं जस्वंत सिंग तो वह महाराजा सारदूल सिंग के प्रधान मंत्री रहे थे हीरा लाल सास्त्री का जन्म कब हुआ था तो इनका जन्म जैपुर के जॉबनेर में 24 नवंबर 1899 को हुआ था हीरा लाल सास्त्री के बारे में तो बहुत बार हम लोग पढ़ भी चुके है नेक्स्ट देखिए हीरा लाल सास्त्री ने टॉंक जिले की निवाई तहसील के वनस्थली ग्राम में किस संस्था की इस्थापना की थी तो जो सास्त्री जी थे इन्हों ने जीवन कुटीर नामक संस्था की स्थापना की थी तोंक जले के निवाई तहसील के वनस्तली गाउं में और जिसके माध्यम से ही ये समा सेवा की दिशा में बहुत सारे कार्य करते हैं बाद में जाके ये जैपुर प्रजा मंडल जो है उस राजिस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री बने थे ध्यान दे राजिस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री हीरालाल सास्त्री बने सर्वी टी कृष्णमाचारी कहां के रहने वाले थे सर्वी टी कृष्णमाचारी तो ये रहने वाले थे तमिल नाडू के ठीक है और समविधान सभा के सदस्य रहे ये जो की राजिस्थान की रियासतों में प्रशाशनिक अधिकारी के तौर पर रहे थे C.S. Venkta Chari कहां के मूल निवासी थे तो ये भी B.T. Krishnamachari की तरह ही Venkta Chari भी एक प्रशाशनिक अधिकारी थे जो की राजिस्थान की रियासतों में जाकर वहां पर कारे करते हैं तो ये करनाटक के मूल निवासी थे जोदपूर के महराजा उमेर सिंग ने C.S. Venkta Chari को कब अपना प्रशाशनिक अधिकारी बनाया था तो इन्होंने 1949 सीषवी में अपना प्रशाशनिक अधिकारी बनाया था उसके बाद में जो जैपूर के राज प्रमुक थे राजा मान सिंग तो उनके समय में प्रशाशनिक अधिकारी भी ये बने थे कौन? C.S. Venkta Chari, ठीक है? विजोलिया किसान आंदोलन के दौरान CT विजिया रागवा चारे किस राजस्व मंतरी को विजोलिया भेशते हैं? तो विजोलिया किसान आंदोलन के समय में उनसे क्या किया था? समझोता किया था लगान की दरें जो हैं वो कम की थी जो भी लागवाग लगाए गये थे हूँ को समाप्त कर दिया गया था तो यहां आपका 9th class का chapter जो है वह है complete होता है, बहुत अच्छे से इनको ध्यान रखिएगा, सबसे ज़्यादा जो है इस chapter में से क्या पूछा जाएगा, यही पूछा जाएगा कि समविधान के निर्मान में राजिस्थान के कौन-कौन से व्यक्तियों ने यहां पर अपना य जो है वो आज तक भी एक्जाम में नहीं पूछा गया है, चैप्टर मैंने फिर भी आप लोगों को पढ़ा दिया था महात्मा गांधी, तो वहां पर केवल महात्मा गांधी की जो आत्मकता है सत्य के प्रियोग, तो केवल उसी के बारे में एक स्टोरी है, जिसमें से क्व जो है वो नहीं आता है, तो हम लोग नेक्स्ट जो है वो एिर्थ क्लास को स्टार्ट करेंगे, सबसे पहले हम उनके चैप्टर पढ़िएंगे, जैسे ही चैप्टर कम्प्लीट हो जाएंगे, उसके बाद हम करेंगे, जैसे हम करते आएं हैं, इनके कोशन आइंसर, ठीक है, तो दिखिए 6th class हमने पढ़ी, 7th हमने पढ़ ली, उनके question answer भी हमने अच्छे तरीके से कर लिए अब आपका काम है कि इनको note कर रहे हैं तो note करिए, जैसे भी कर रहे हैं आप लोग इनको याद रखिए तो मिलते हैं next video में, thank you